जी सुशील पांडे जी, अभी आपने बताया कि कार्यक्रम ऐतिहासिक होगा और सांसद वीरेंद्र सिंह मस्त ने जिस तरीके से एक ताकत, एक ऊर्जा दी है ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे को, बहुत पहले से आप बता रहे हैं कि बहुत पहले से इस परियोजना को बलिया में लॉन्च करने के लिए उनका पूरा प्रयास रहा, क्या रहा है?
आपने देखा आपने देखा बलिया में जब से वीरेंद्र सिंह ने सांसद है, माननीय गृह मंत्री जी आए जयप्रकाश नगर, आपने देखा एक उनके अंदर हुनर है, एक उनके अंदर ताकत है, एक उनके अंदर जज्बा है। वो जज्बा और ताकत के साथ काम करते हैं, क्योंकि ऐसे ही नहीं उनको खपड़िया बाबा ने मस्त नाम दिया है। खपड़िया बाबा ने उनको ऐसे ही मस्त नाम नहीं दिया है, उन्होंने गृह मंत्री जी को लाया, अभी नितिन भाई को ले आ रहे हैं, नितिन गडकरी जी को ले आ रहे हैं, भविष्य में प्रधानमंत्री जी को ले आ रहे हैं। उनके अंदर एक हुनर है, उनके अंदर एक शौक है, उनके अंदर एक जज्बा है कि मैं बलिया में कुछ करूं, क्योंकि ये मेरी मातृ ऋण है, मैं यहाँ यहाँ से यहाँ पैदा हुआ हूँ, भले मैं भदोही और मिर्ज़ापुर में लोकसभा, चूँकि यहाँ मातृ ऋण और पितृ ऋण से हमको छुटकारा मिलने के लिए बलिया में ज़्यादा से ज़्यादा विकास हो। अभी भृगु बाबा कॉरिडोर का, अभी स्पोर्ट्स कॉलेज का, अभी मेडिकल कॉलेज का, अभी रेलवे का आप करमदीनपुर से उठाकर चले जाइए बकुल्हा तक, अभी तक यहाँ जितने नेता हुए, मैं दावे के साथ कर रहा हूँ, मैं कागज़ के साथ कह रहा हूँ कि अभी तक यहाँ जितने नेता हुए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हुए हैं, एक भी बड़ा काम वो लोग बता दे कि मैंने ये किया है। लेकिन वो वीरेंद्र सिंह के अंदर वो ताकत है, वो क्षमता है, वो जज्बा है कि मैं बलिया के लिए कुछ करूं। उनके अंदर विल पावर है, वो विल पावर के साथ कहते हैं और अपने सोच के साथ कहते हैं।
जिससे आपने बताया कि प्रधानमंत्री का भी कार्यक्रम बलिया में लग सकता है, तो क्या वो फेफना ही विधानसभा क्षेत्र है कि और भी?
बिल्कुल। नहीं नहीं, उन एक ये फेफना विधानसभा एक हर्ट है। ये तीन विधानसभा जो है हमारा, जहूराबाद, मोहम्मदाबाद, फेफना, बलिया, ये सेंटर है। इसको फेफना को सेंटर आप भी देखिए, भौगोलिक स्थिति से देखिए, रोड की स्थिति से देखिए कि ये सेंटर है। फेफना जो है सेंटर है, तो कोई भी कार्यक्रम एक सेंटर में करने से सबके लिए ठीक होता है। जहूराबाद के भी लोग आ सकते हैं, कोई दिक्कत ना हो, आम जनता को आने में दिक्कत।
मतलब आम जनता को आने में कोई दिक्कत नहीं,
जहूराबाद के हमारे विधानसभा के भी भाई आ सकते हैं, मोहम्मदाबाद के भी आ सकते हैं, फेफना के भी आ सकते, बलिया से भी आ सकते हैं। अभी आपने जयप्रकाश नगर में कार्यक्रम हुआ तो आपने देखा ही मोहम्मद मोहम्मदाबाद से भी लोग आए थे। लोगों में एक जोश है, लोगों में एक जज्बा है।
अच्छा, ये, ये कह रहे थे कि ये क्या आ, आ, उस दिन मुख्यमंत्री भी आ सकते हैं क्या?
बिल्कुल आ सकते हैं, मुख्यमंत्री जी का भी आने का कार्यक्रम है,
अच्छा, उनका भी तैयारी चल रहा है।
तैयारी चल रहा है।
हेलीपैड कितने बन रहे हैं यहाँ पे?
दो बन रहे हैं, दो बन रहे हैं हेलीपैड, दो बन रहे हैं।
हेलीपैड इसमें दो बन रहे हैं। और इसमें कितने लोग बैठने की व्यवस्था है
इसमें बैठने की व्यवस्था पच्चीस से तीस हज़ार लोगों की बैठने की व्यवस्था है।
इसमें? और जल पेयजल वगैरह के लिए क्या है?
बिल्कुल है, पेयजल की व्यवस्था है,
और पार्किंग वगैरह?
बिल्कुल पार्किंग भी है, बगल में पार्किंग है, बगल में भी पार्किंग बन रहा है।
सुशील जी ने कहा कि पांच विधानसभाओं का यानी कि ये केंद्र है, क्योंकि फेफना विधानसभा क्षेत्र की बात करें, अगर इधर की बात करें आप तो जहुराबाद, मोहम्मदाबाद, गाजीपुर जनपद में पड़ता है। और फेफना से इधर की बात करें तो बलिया और बैरिया अब विधानसभा क्षेत्र है। कुल पांचों विधानसभा क्षेत्र पे इनकी फोकस है कि पांचों विधानसभा क्षेत्र के जनता यहाँ मौजूद रहे इस कार्यक्रम को सफल बनाने में। वैसे ये भी है कि पूरे जनपद के ही बलिया और गाजीपुर जनपद के सभी विधानसभाओं क्षेत्र से नेता पदाधिकारी यहाँ मौजूद रहेंगे। इस कार्यक्रम को ऐतिहासिक बनाने के लिए दिन रात काम हो रहे हैं, वर्क हो रहे हैं और 27 फरवरी को यहाँ नितिन गडकरी आएंगे और इस कार्यक्रम को सफल बनाएंगे। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक लेते हैं जुड़े रहे Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।